जय माता दी दोस्तों दोस्तों नवरात्रि की पूजा कन्या पूजन के बाद ही पूरी होती है। ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसी चीजें हैं जो गलती से भी कन्या पूजन के समय पर नहीं करनी चाहिए। साथ ही कन्या पूजन करने के बाद में कुछ चीजों का दान करने से माँ दुर्गा प्रसन्न होती है। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि नवरात्रि की पूजा करने के बाद में जब हम कन्या पूजन करते हैं अष्टमी या नवमी तिथि पर, तो किन किन गलतियों को करने से बचना चाहिए और साथ ही जानेंगे किन चीजों का दान करना शुभ माना जाता है। नवरात्रि की पूजा के दौरान भक्त माता रानी की पूजा आराधना करते हैं, कन्या पूजन करते हैं। कन्या पूजन करने से माता दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कई जगह पर कन्या पूजन अष्टमी को होता है तो कहीं कहीं पर नवमी तिथि के दिन होता है, लेकिन इस बार अष्टमी और नवमी तिथि दोनों एक ही दिन है और इन दोनों का कन्या पूजन एक ही दिन किया जाएगा। इस बार अष्टमी और नवमी दोनों ही तिथि शुक्रवार ग्यारह अक्टूबर को मनाई जाएंगी। नवरात्रि के दौरान कन्या पूजन करने जा रहे हैं तो किन गलतियों को करने से बचना चाहिए। दोस्तों नवरात्रि की जो नौ कन्याएं होती हैं माँ दुर्गा का स्वरूप मानी जाती है। ध्यान रखें, नौ देवी का जो प्रतीक है, ये कुंवारी कन्याओं की जो उम्र है वो दो से दस साल तक की होनी चाहिए। साथ ही इनमें एक लांगुर जरूर होना चाहिए, क्योंकि बिना लांगुर के आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। कन्या पूजन करने के दिन, इस दिन कन्याओं को घर में बुला करके सीधे आपको उनका आसन पर नहीं बिठाना है। सबसे पहले कन्याओं के पैर आपको धुलने हैं, उसके बाद इन कन्याओं को तिलक लगाना है, इसके बाद इन कन्याओं को आपको आसन पर बिठाना है। साथ ही दिशा का जरूर ध्यान रखें कि कन्याओं का मुख भूल कर भी दक्षिण दिशा में नहीं होना चाहिए। कन्याओं का मुख हमेशा उत्तर दिशा में या पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। कन्या पूजन के दिन गलती से भी कन्याओं को डांटे नहीं, उनका आदर पूर्वक सत्कार करके उनको अपने घर में बिठाना चाहिए। जितनी दुर्गा या जितनी कन्याएं आपसे प्रसन्न होंगी उतना ही माता रानी का आशीर्वाद आपसे आपको मिलेगा। आसन पर बैठाने के बाद उनका तिलक करें। साथ ही तिलक करते समय उनकी दिशा का जरूर ध्यान रखें। ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में उनका मुख होना चाहिए, इस चीज का ध्यान रखें। साथ ही कन्या के साथ में एक लांगुर को जरूर बैठाइए। इनके बिना पूजा अधूरी होती है, क्योंकि ये जो बालक है ये भैरव का स्वरूप माना जाता है। कन्या पूजन के दिन जो भी आप भोजन बनाते हैं वो भोजन सात्विक होना चाहिए, उसमें तामसिक चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जैसे कि लहसुन या प्याज, इन चीजों को इस्तेमाल करने से बचे। साथ ही कन्या पूजन के दिन हलवा, चना और पूरी, ये तीनों चीज आपके खाने में जरूर होनी चाहिए, क्योंकि हलवा और चने का भोग माँ दुर्गा को प्रिय होता है, ये माँ दुर्गा का प्रिय भोग होता है, तो ये दो चीजें आपके खाने में जरूर होनी चाहिए। साथ ही इस चीज का ध्यान रखें कि कुछ लोग बच्चों को कुरकुरे और चिप्स देते हैं, लेकिन ज्यादातर कुरकुरे और ये चिप्सों में लहसुन और प्याज आता है, तो ऐसी गलती भूल कर भी ना करें, वरना आपकी नौ दिन की पूजा अधूरी रह सकती है। आपकी जो पूजा है उसका फल आपको नहीं मिलेगा यदि आप कन्याओं को इन चीज़ों को खाने के लिए देते हैं। आप उनको और कुछ भी सामान गिफ्ट में दे सकते हैं। जब आप उनको विदा करते हैं आप उनको पेंसिल बॉक्स दे सकते हैं, लंच बॉक्स दे सकते हैं, बैग दे सकते हैं, पैसे दे सकते हैं। साथ ही इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आप माँ दुर्गा को प्रसन्न करना चाहते हैं तो उनको एक एक चुंदरी ज़रूर अर्पित कीजिए और साथ ही लाल या हरे रंग की चूड़ियाँ छोटी कन्याओं को ज़रूर भेंट करनी चाहिए। कन्याओं की गलती से भी अपने पैर ना छूने दे, ये बहुत बड़ा अपशगुन माना जाता है। बिना भेदभाव के कन्या पूजन करना चाहिए। चलिए अब जानते हैं कि कन्या पूजन करने के बाद किन चीज़ों का दान शास्त्र में बेहद ही महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों दान चाहे कभी भी किया जाए वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसीलिए कन्या पूजन जब आप करते हैं तो इसके बाद भी आपको कुछ चीज़ों का दान करना चाहिए जो कि शास्त्र में बताया गया है। कहते हैं इस शुभ मौके पर दान पुण्य करने से माँ दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है।
श्रृंगार की कोई भी सामग्री है, लाल रंग के कपड़े हैं, अन्न है, धन है, चांदी का सिक्का है, इन चीज़ों का दान आप इस दिन कर सकते हैं। अपनी सामर्थ्य के अनुसार चाहे तो आप लाल रंग की चुंदरी का दान कीजिए, लाल रंग के वस्त्र का दान कीजिए, धन का दान कीजिए, लेकिन इन चीज़ों का गिफ्ट के अलावा जो आप गिफ्ट बच्चों को दे रहे हैं, पेंसिल बॉक्स दे रहे हैं, उनको स्कूल बैग दे रहे हैं, वो चीज़ें तो आप दे रहे हैं, लेकिन इसके अलावा एक लाल रंग की चाहे आप चूड़ी दें, चाहे आप उनको श्रृंगार का सामान दें, लाल रंग के वस्त्र दीजिए, ये चीज़ें आपको कन्याओं को ज़रूर भेंट में देनी चाहिए। माना जाता है इन चीज़ों का दान करने से घर में बरकत बनी होती है। और जब कन्याएं घर से जाती हैं उस समय उन सबसे आप एक रुपये का सिक्का ले लीजिए, चाहे किसी एक कन्या से आप एक रुपये का सिक्का ले लीजिए और उसे अपनी झोली फैलाकर उस सिक्के को लीजिए और माता रानी से प्रार्थना कीजिए कि हे माता रानी, मेरे घर में हमेशा धन की बरकत रहे, मेरे घर में जो भी आए उस चीज़ की हमेशा बरकत हो, खुशहाली हो। और उस सिक्के को एक लाल रंग के कपड़े में लपेट करके जहाँ पर आप पैसे रखते हैं तिजोरी में, वहाँ पर रख दीजिए। इस छोटे से उपाय से आपके घर में सालों साल धन की बरकत होगी, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके घर परिवार में बना रहेगा। तो दोस्तों ये थे नवरात्रि में अष्टमी और नवमी के दिन छोटा सा उपाय जिसको करके आप अपने घर में खुशहाली ला सकते हैं। अष्टमी और नवमी शुक्रवार के दिन है, साथ ही इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि जो लोग संतोषी माता का व्रत रखते हैं वो खाने में खटाई का इस्तेमाल ना करें, वरना आपका ये व्रत भी खंडित हो सकता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके काम आएगी, वीडियो से आप लाभ उठाएंगे। वीडियो अगर पसंद आई तो दोस्तों के साथ में लाइक शेयर जरूर कीजिए। ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल Satvik Mann को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।